Hi there, welcome to the Urdu Tenthies. तो Class 10 2024 टू 2025 यानी 2025 में जो लोग कभी बोर्ड का एग्जाम है और उनका Course A है, यानी उसका कोड 003 है। अगर तुम्हारा कोर्स बी है, अगर तुम जान पहचान वाली बुक पढ़ते हो 303 कोड है, तो तुम्हारे लिए ये वाली वीडियो नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ Course A वालों के लिए Syllabus की वीडियो है जो CBSE के ऑफिशियल वेबसाइट से मैं डाउनलोड किया हूं। और ये यही है, इसका Syllabus का पता होना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि कौन चैप्टर आ रहे हैं, कौन नहीं आ रहे, कौन डिलीट है, तो वो सबका अंदाजा हमें सही सही पता होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो ये वीडियो को एंड तक जरूर देखना और इस पूरे Syllabus में क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है बहुत अच्छे तरीके से समझ जाएंगे, वो बहुत ही मुख्तसर वक्त में। तो चलो हम लोग सीधा बेला बजाय की सीधा स्टार्ट करते हैं। तो Class 10 2024-2025 ये देख सकते हो तुम्हारा है, तो कुल 80 मार्क्स का तुम्हारा ये होगा और 3 घंटे का टाइम रहता है वो होता है। तो सबसे पहला जो आता है ना वो अलिफ, हिस्सा अलिफ यानी सेक्शन ए जो आता है ना वो रीडिंग एंड कॉम्प्रिहेंशन सेक्शन होगा, वो 20 मार्क्स का होगा। कितना? 20 मार्क्स का, जिसमें एक अनसीन पैसेज होगा और एक सीन पैसेज होगा। अनसीन क्या? जो तुम्हारे बुक के बाहर से होगा, और एक तुम्हारा सीन पैसेज होगा जो तुम्हारे बुक के ही कोई चैप्टर से कोई एक पैसेज रह देगा और उसी का आंसर लिखना होगा। तो अब अनसीन पैसेज है ना वो 10 मार्क्स का होगा और सीन पैसेज वो 10 मार्क्स का होगा। तो अनसीन पैसेज में से क्या पूछा जाएगा? अनसीन पैसेज भी है ना एक पोएम होगा और एक स्टोरी होगा। जैसे कि एक नसरी और एक शायरी दिए जाएंगे, दोनों इक़्तिबासात 5-5 नंबर के होंगे, दोनों 5-5 मार्क्स का होगा, एक सीन मतलब कि एक पोएम वाला और एक स्टोरी वाला। और 100 से 150 अल्फाज पे लिखा होगा, वो जो पैराग्राफ होगा ना वो 100 से 150 अल्फाज, मतलब इतना बड़ा पैराग्राफ रहेगा, उसमें से 5 क्वेश्चन पूछा जाएगा वो रहेगा होगा। और शायरी इक़्तिबास में 2 बंद होंगे, 2 बंद जिसमें 5 अशार दिए जाएंगे, 2 बंद जो ऐसे एक पैराग्राफ में होता है ना पोएम, इस बंद में एक इतना लिखा रहता है, फिर दूसरे बंद में ऐसा, हाँ, तो इससे 2 बंद रहेंगे, ठीक। और उसमें कितना 5 अशार दिए जाएंगे, 5 अशार मतलब 5 लाइन दिए जाएंगे और 5 क्वेश्चन होगा, हर लाइन से एक एक क्वेश्चन का तुम्हें आंसर देना होगा। एक जुमला पर मुश्तमिल वाले सवाल होंगे, 2 मुतबादिल जवाब वाले सवाल होंगे, मतलब क्वेश्चन आंसर होगा। जब तुम एक दो ऐसा सैंपल करोगे ना तो तुम्हें कुछ अंदाजा हो जाएगा कि क्या पूछने वाला है। और एक सीन पैसेज होगा, सीन पैसेज में बहुत ईजी हो जाता है, तुम्हारा बुक जो दिया हुआ है उसी बुक से आ जाएगा, कोई एक चैप्टर, कोई एक पैराग्राफ, कोई भी ऐसे टाइप का कोई चैप्टर रहेगा उसका एक पैराग्राफ दे देगा, और एक मतलब कि कोई भी पोएम जितना रहेगा, जितनी भी पोएम है उसी में से कोई एक पोएम आ जाएगा और उसके बारे में से वो पोएम वहां पे लिखा भी रहेगा, बस उसका देख के उसका आंसर वहां पे लिखना होगा। तो बहुत ही ईजी हो जाता है। 20 मार्क्स तो तुम्हारा यहाँ कंप्लीट हो गया। अब बचा रेस्ट ऑफ दी 60 मार्क्स। तो सेकंड सेक्शन अब आ जाता है, सेक्शन ए, ए सेक्शन तुम्हारा अलिफ, हिस्सा अलिफ जो था वो कंप्लीट हो गया। अब हिस्सा बी की तरफ, हिस्सा बी की तरफ जो है तुम्हारा सेक्शन बी, वो क्या है? राइटिंग स्किल्स। और ये सबसे बड़ा, सबसे ज्यादा वैल्यूएबल सेक्शन होता है और सबसे ज्यादा मतलब टाइम टेकन सेक्शन होता है, मतलब जो सबसे ज्यादा वक्त जो कंज्यूम करता है ना वो यही सेक्शन होता है, क्योंकि इसमें लिखना बहुत पड़ता है। अब लिखने में तो टाइम तो लगता ही है। और इसमें जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है वो पहला मजमून निगारी, जो तुम्हारा एसे राइटिंग होता है ना, हाँ, तो मजमून निगारी 10 मार्क्स का क्वेश्चन है और क्या है 250 से 300 अल्फाज में लिखना होगा। मतलब क्या, दो से सवा दो ढाई पेज में लिखना पड़ेगा, इतना लिखना ही पड़ेगा, वरना देखो टेन मार्क्स का है तो मार्क्स तुम समझो कितना ज्यादा है, इंपॉर्टेंट है ये। तो ढाई सौ से तीन सौ अल्फाज पर मुश्तमिल Mazmoon लिखा जाएगा। अब Mazmoon का भी है ना एक तरह से पैटर्न होता है, एक फॉर्मेट होता है, जैसे लेटर का एप्लीकेशन का फॉर्मेट होता है ना, उसी तरह Mazmoon का भी होता है। तो Mazmoon का क्या फॉर्मेट होता है, क्या होता है, वो मैं इस वाली वीडियो में अच्छे से बता दिया हूँ कि Mazmoon का क्या फॉर्मेट होता है। देखो फॉर्मेट कोई थोड़ी बदलता है, Mazmoon का हो, लेटर का, एप्लीकेशन का, वो बदलता बदलता नहीं है। तो एक बार फॉर्मेट लेकिन सही पता होना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है, वरना नंबर कट हो जाता है। तो इसलिए फॉर्मेट की वाली वीडियो जरूर देख लेना। इस वीडियो के बाद Syllabus पहले अच्छे से जान लो क्या क्या है। तो क्या क्या टॉपिक में से Mazmoon आ सकते हैं। तो बेरोजगारी, आलूदगी एक संगीन मसला, आलूदगी एक संगीन मसला, ज़राए इब्लाग मतलब कि way of communication, communication skills. देखो इसमें से जितना भी Mazmoon रहेंगे ना, वो बच्चा वाला नहीं कि होली, दिवाली, दशहरा या फिर इंडिपेंडेंस है, ये सब के ऊपर Mazmoon लिखना है। ये तुम्हें कुछ क्रिएटिव, क्रिटिकल थिंकिंग के साथ तुम्हें कोई भी अनएम्प्लॉयमेंट हो रहा है, जैसे बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट, ज़राए इब्लाग मतलब कि तुम बातचीत, कम्युनिकेशन स्किल्स पे तुम्हारे लिखना पड़ेगा। इससे बढ़ती हुई आबादी एक मसाइल, मतलब कि इतना ज्यादा पॉपुलेशन इंक्रीज हो रहा है तो इसके बारे में तुमको क्या लगता है, इसके बारे में पूरा ऐसे लिखना पड़ेगा। कौमी इत्तेहाद, मुल्क की जरूरत, ग्लोबल वार्मिंग, तो ग्लोबल वार्मिंग इसमें तुम्हें सोचना पड़ेगा, अच्छा ग्लोबल वार्मिंग के ये नुकसानात है, ये इसके वजह से ये हो सकता है, अगर हमें इसको कंट्रोल करना चाहिए, तो ये सब चीज तुम्हें खुद से सोच सोच के लिखना पड़ेगा। तो देखो ग्लोबल वार्मिंग जैसे ये वर्ड है ग्लोबल वार्मिंग, तो ये क्या है, प्रॉपर इंग्लिश का एक वर्ड है। अब इसको Urdu में लिखा है ग्लोबल वार्मिंग, तो इस टाइप का कितना भी वर्ड आता है ना, जैसे टेक्नोलॉजी हो गया, डायनासोर्स हो गया, ऐसे टाइप का कोई भी वर्ड जो इंग्लिश का वर्ड है, अब अगर उसको Urdu में लिखना होता है ना तो वो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, हमें सोचना पड़ता है कि अच्छा यहाँ पे Urdu में ऐसे लिखा आएगा। तो इस टाइप का तुम्हें कहीं पे भी तुम्हारे जो तुम्हारी बुक है, Nawa e urdu जो बुक है, उसमें भी कोई चैप्टर में अगर तुम्हें कोई इस टाइप का वर्ड मिले जो इंग्लिश टाइप का वर्ड हो, जैसे कि यहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग दिख रहा है, तो कहीं पे टेक्नोलॉजी वर्ड रहेगा, तो उसको एकदम नजर एक हाईलाइट कर लेना और उसको एक बार लिख के प्रैक्टिस कर लेना कि ये कैसे लिखते हैं, वरना एग्जाम टाइम में ना बहुत दिक्कत होता है कि हमें समझ में नहीं आता, ये बोल तो पा रहे हैं कि हाँ टेक्नोलॉजी, ग्लोबल वार्मिंग, अब लिखना कैसे है, ग्लोबल में कैसे लिखेंगे, ये सब चीज बहुत ध्यान रखना है यहाँ पे, क्योंकि नंबर कट हो जाता है। लैंग्वेज लिटरेचर का अगर तुम गलत स्पेलिंग लिखते हो तो उसमें भी नंबर कट होता है। साइंस एसएसटी रहता तो कोई मसला नहीं रहता, लेकिन ये तो तुम्हारा सब्जेक्टिव सब्जेक्ट का एग्जाम है, इसीलिए यहाँ पे होगा ये। अब आगे क्या लिखा है इसके, उस्ताजा इस तरह का कोई उन्वान और भी तजवीज कर सकते हैं, मतलब इस तरह का, ये देखो तुम आइडिया लगा लो कि ये होली दिवाली दशहरा टाइप का नहीं है, बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट, ग्लोबल वार्मिंग, इस टाइप का कोई भी टॉपिक आ सकता है और इस टाइप का कोई और टॉपिक भी आ सकता है, तो इस टाइप का अपने आप को प्रिपेयर कर लो। उसके बाद ये तुम्हारा टेन मार्क्स हो गया। अब नेक्स्ट है राइटिंग स्किल्स में खुतूत या फिर दरख्वास्त या फिर खुतूत। देखो दरख्वास्त या खुतूत में से कोई एक लिखना होगा, कोई एप्लीकेशन या फिर लेटर में से कोई एक लिखना होगा, ठीक। तो दरख्वास्त क्या, शिकायतनामा, मतलब कोई कंप्लेन हो गया, दावतनामा, कोई कोई इनविटेशन, या फिर इजाजतनामा, कोई से परमिशन वाला एप्लीकेशन होता है ना, एप्लीकेशन वो होता है दरख्वास्त। और खत क्या होता है, लेटर होता है। मतलब जाती खत में होता है क्या कि उस टाइप का लहजा इस्तेमाल किया जाएगा कि अपने भाई बहन से जैसे बात करते हो, कारोबार में एकदम प्रोफेशनल वे में ये होगा। जैसे कि तुम कोई दोस्त से चैट कर रहे हो, आप अपने कोई प्रोफेसर से चैट करोगे तो वो वही वैसा ही उस टाइप का हो जाता है। तो दरख्वास्त खुतूत ये चार मार्क्स का होगा। तो ठीक तुम्हारा यहाँ पे हो गया। इसी के साथ जो नेक्स्ट टॉपिक क्या है, दरसी किताब के असबाक से मुताल्लिक नोट। जो तुम्हारी बुक है ना Nawa e urdu, हाँ उसकी बात हो रही है। दरसी किताब में दिया गया नसरी असबाक का खुलासा, सबक का जो खुलासा होता है एंड में, हाँ मरकजी ख्याल जो होता है, मकासिद पैगाम, उससे क्या मतलब कि मोरल ऑफ द लेसन क्या हो रहा है, पैगाम, मुसन्निफीन जो तुम्हारे राइटर वगैरह है, राजेंद्र सिंह बेदी, सैयद आबिद हुसैन, मौलवी अब्दुल हक, ये तीन राइटर होंगे इधर के, कि हालात जिंदगी, तर्ज तहरीर, कहानी के किरदार वगैरह में से दो उन्वान देकर किसी एक पर सौ अल्फाज में नोट लिखवाया जाएगा। जैसे कि तुम्हारे कोई भी राइटर के बारे में आएगा लिखने के लिए तो उसमें सौ अल्फाज मतलब एक पेज में लिख देना हो जाएगा, और ये इसका चार मार्क्स का वैल्यू है। ठीक, दरसी किताब में दिए गए शारी असबाक, ये तो तुम्हारे स्टोरी वाले राइटर्स हुए ना, राजेंद्र सिंह और ये सैयद आबिद हुसैन वगैरह। लेकिन अब जो तुम्हारे पोएम वाले राइटर है वो कौन कौन है, उस, उसमें भी पोएम में भी मरकजी मरकजी ख्याल, मकासिद, पैगाम, वो सबका तो ध्यान रखना ही है हर चैप्टर का। उसके बाद शोरा में क्या है, शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक हो गए, उसके बाद से फानी हो गए, मोहम्मद इकबाल हो गए, तो ये सारे राइटर बहुत इंपॉर्टेंट। मतलब कि देखो ऐसा नहीं कि इसके अलावा और सब जो राइटर उनके बारे में नहीं आ सकता, आ सकता है जरूर, लेकिन ये छह को ज्यादा प्रायोरिटी देने हैं, मतलब नाइन्टी परसेंट चांसेस है कि इसी में से आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसी में से ही आएगा, मतलब टेन परसेंट उसमें से भी आ सकता है, तो वो सबको कम देखना। लेकिन ये सब जो, जो राइटर है ना, इस सबको एकदम बुक में है ना टिक कर लो कि ये सब राइटर के बारे में तो हमें अच्छे से कम से कम चार पांच ऐसा लाइन होना चाहिए कि जो हम इसके बारे में लिख सके, इस टाइप का अपने आप को प्रिपेयर कर लेना। ठीक, क्या राजा जिंदगी वगैरह में से दो अनुवान देकर किसी एक पर सौ अल्फाज में नोट लिखवाए जाएंगे, वही है। उसके बाद जो तुम्हारा नेक्स्ट कौन सा टॉपिक है, मुआविन दरसी किताब, जो तुम्हारे गुलजार उर्दू वगैरह ना, हाँ उसमें से क्या लिखा गया, दरसी किताब में दिए गए शारी असबाक का खुलासा, मरकजी ख्याल, मकासिद पैगाम, शायर के हालात जिंदगी वगैरह में से दो अनुवान देकर किसी एक पर सौ अल्फाज में नोट लिखवाया जाएगा। ये जो तुम्हारे गुलजार उर्दू वाले हैं ना, उसके राइटर का बात हो रहा है, तो उसके राइटर सबको भी देख लेना अच्छे से बढ़िया से। उसके बाद हम लोग ये तुम्हारा सेक्शन बी अब कंप्लीट हो जाता है। अब हम लोग आते हैं हिस्सा जीम पे, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है कि ग्रामर का सेक्शन होता है, ग्रामर कवायद वाला जो सेक्शन होता है। हाँ, तो इसमें से क्या क्या पूछा जाएगा, बहुत सारा कुछ नहीं पूछा जाएगा। देखो क्या क्या पूछा जाएगा वो देख लो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ग्रामर का पता ही नहीं रहता बहुत सारे बच्चे को। तो फेल और फेल के अकसाम के बारे में पूछा जाएगा। तो इसमें क्या क्या होगा, फेल लाजिम, फेल मुतादी, फेल मुरक्कब, फेल नाकिस, फेल मारूफ, फेल मजहूल, फेल माजी, फेल हाल, फेल मुस्तकबिल। क्या क्या है फेल के बारे में, फेल लाजिम, फेल मुतादी, फेल मुरक्कब, फेल नाकिस, फेल मारूफ, फेल मजहूल, फेल माजी, फेल हाल, फेल मुस्तकबिल। इतना तरह के फेल के बारे में पूछा जाएगा। ये सारा काइंड्स ऑफ वर्ब है, ठीक। फेल मतलब काम करना होता है, तो ये वर्ब के सारे काइंड, इतने सारे काइंड के बारे में तुम्हें अच्छे तरीके से इसको डेफिनेशन क्या है, इसका एग्जाम्पल क्या है, बस एक बार तुम पढ़ लोगे ना तो वो सब याद हो, हो ही जाएगा। लेकिन होता क्या कि पढ़े ही नहीं रहते तो लगता है बाप रे क्या हो गया, ऐसा कुछ बहुत ईजी चीज है, ठीक। उसके बाद इल्म बयान और इल्म बदी क्या है, तशबीह, इसका इस्तारा, किनाया, सनत तजाद, हुस्न तालील, तलमीह, ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये भी तुम्हें अच्छे से पढ़ना है। और इसके लिए अगर तुम्हें होगा कि अरे बाप रे कहां से पढ़े क्या पढ़े, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि Course A के लिए है ना मैं ग्रामर की वीडियो बना चुका हूं। ये वाली तुम वीडियो देख लोगे ना, तुम्हारा मतलब कि ये जो ग्रामर है ना ट्वेंटी मार्क्स एकदम सिक्योर्ड हो जाएगा नंबर। तुम ये बोलोगे कि जबरदस्त चीज है यार, मजा आ जाएगा अगर तुम ये वाली वीडियो देख लोगे और ग्रामर तुम्हारा कंप्लीट हो जाएगा। देखो दरसी किताब जो तुम्हारी बुक वाली है वो तो तुम्हारे पास बुक है ही, उसका चैप्टर पढ़ के वो तो निपटा ही लोगे। ग्रामर में बहुत सारे को डाउट रहता है कि कैसा होगा क्या होगा, तो ग्रामर के लिए वीडियो अपलोड है, तुम उसे देख लोगे एक बार ना, सारा डाउट जो है वो क्लियर हो जाएगा तुम्हारा। उसके बाद क्या है, मुहावरे, ज़रबुल मिसाल और कहावत, तारीफ, मानी, जुमले में इस्तेमाल क्या होता है, ये सब। उसके बाद रमूज औकाफ, रमूज औकाफ जो होता है ना, जो तुम्हारा पंक्चुएशन वगैरह होता है, खत्मा, सकता, राब्ता, सवालिया, मतलब क्वेश्चन और मार्क्स हो जाएगा, फुल स्टॉप हो गया, कोलन हो गया, फजाया मतलब कि साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, इस टाइप का जितना भी चीज हो जाएगा ना वो सब होता है रमूज औकाफ। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दो मार्क्स का है, मतलब आएगा ही आएगा। उसके बाद शारी इस्तिलाहात जो तुम्हारे होते हैं ना, पोएटिक डिवाइस, जैसे इंग्लिश में होता है ना, ऑक्सीमोरॉन होता है, सिमिली होता है, ये सब जो होता है ना, तो ये शायरी इस्तिलाहात जो पोएम में एक तरह का हुस्न, एक तरह से ब्यूटी पैदा करते हैं। देखो मिसरा, शेर किस कहते हैं, बहुत सारे लोग समझते हैं मिसरा शेर एक ही हुआ, नहीं, बंद किसको कहते हैं, फिर काफिया किसको कहते हैं, रदीफ, मतला, मक्ता, हुस्न मतला, तो ये कौन किसको क्या कहते हैं, मतला किसको कहते हैं, मक्ता किसको कहते हैं, ये सब एकदम पता होना चाहिए। रदीफ कैसे होता है, काफिया, तो इसके लिए भी वो, मैं बोला ना वो वाली वीडियो देख लेना, ये वीडियो देखने से ना तुम्हारा ये सारा डाउट तो क्लियर हो ही जाएगा। उसके बाद अब हिस्सा दाल, यानी अब जो लास्ट सेक्शन है लिटरेचर वाला, उस पर आते हैं। क्या लिटरेचर वाला में हिस्सा दाल में सबसे पहले जो तुम्हारा चार मार्क्स का होगा नसरी हिस्सा होगा। नसरी हिस्सा क्या, दरसी किताब में दिए गए सवालात के मुख्तसर जवाब लिखे जाएंगे। ये सवाल अक़दार पर भी मबनी हो सकते हैं, नंबरात की तक़सीम दर्ज ज़ील होंगी, दो नंबर के दो सवाल होंगे, ठीक। शारी हिस्सा जो तुम्हारा पोएम वाला हिस्सा होगा, ये तो ऊपर तुम्हारा स्टोरी वाला था, पोएम वाला हिस्सा जो होगा दरसी किताब में दिए गए सवालात के मुख्तसर जवाब लिखा जाएंगे। ये सवाल अक़दार पर भी मबनी हो सकते हैं, नंबरात की तक़सीम दर्ज ज़ील होगी। जैसे दो नंबर के दो सवाल होंगे, कितना, दो नंबर के दो क्वेश्चन होंगे, ठीक। मुआविन दरसी किताब में दिए गए सवालात के मुख्तसर जवाब लिखवाए जाएंगे। ये सवाल अक़दार पर भी मबनी हो सकते हैं, नंबरात की तकसीम दर्ज ज़ील होगी, दो नंबर के दो सवाल होंगे, इसका भी टू इंटू टू फोर, यहाँ पे तुम देख ही लो क्या है। उसके बाद असनाफ, असनाफ में क्या क्या है, ये तीन मार्क्स का, ठीक। अफसाना, सवा, उसके बाद गजल, नज़म, ड्रामा, आप बीती, क्या है, तीन असनाफ देकर किसी एक पर नोट लिखवाया जाएगा, मतलब तीन असनाफ पे किसी एक पे, मतलब इतना सारा में से किसी एक पर ही नोट लिखवाया जाएगा। तो क्या क्या होता है ना, बस छोटा सा पता कर लेना और हाफ पेज में बस छोटा सा लिख देना, बस ये हो जाएगा, इससे तुम्हारा हो जाएगा। उसके बाद तुम्हारा आगे क्या दिया हुआ है निसाब में, क्या है, दरसी किताब। दरसी किताब जो है Nawa e urdu दसवीं जमात के लिए उर्दू की दर, दरसी किताब जो है, इसमें क्या है नोट क्या है, मंदरजा ज़ैल असबाक निसाब से खारिज, मतलब क्या है जो चैप्टर डिलीटेड है उसका नाम है। तो क्या है भीख जो चैप्टर है, अफसाना वो डिलीट है, चोरी और उसका कफारा आप देखती ये डिलीट है। इसके बाद जो है ये चिकित्सा लखनऊ, ये जो Mazmoon जो था ये तुम्हारा आले अहमद सरूर ये डिलीट है। उसका था इश्तहार जरूरत नहीं है, इब्न अंशा ये तुम्हारा ये वाली भी डिलीट है। हकीकत हुस्न नज़म जो इकबाल का वो भी डिलीट है। आंधी नज़म कैफी आजमी वो भी ये भी डिलीट है। और उसके बाद से रबाई फिराक ये भी चैप्टर डिलीट है। तो देख लेना ये मतलब कि सात चैप्टर डिलीट है इधर से। उसके बाद से मुआविन दरसी किताब जो तुम्हारी गुलजार उर्दू वाला है ना, उसमें से क्या क्या डिलीट है वो देखो। नोट बंदे असबाक से निसाब खारिज, क्या है सखी जो अफसाना है वो डिलीट है।
उसके बाद से मन का तोता अफसाना, ये भी डिलीट है। उसके बाद से दोशाला, दोशाला अफसाना है, वो भी डिलीट है। उसके बाद से क्या है, मिर्जा चपाती, मिर्जा चपाती खाका, ये और ये भी डिलीट है। तो कौन कौन चैप्टर डिलीट है एक बार फिर नजर दोहरा लो, और उसमें बुक में अभी वो जो कॉन्टेक्ट वाला पेज आता है ना, हाँ उसमें अभी कट कर लेना, तो आसानी होगा कि तुम्हें वो चैप्टर दोबारा ना पढ़ लो। तो इसके साथ मेरे ख्याल से जितना भी तुम्हें सिलेबस से लेकर डाउट होगा कि सिलेबस में क्या पूछा जाएगा क्या नहीं होगा, तो वो तुम्हारा अभी तक क्लियर हो गया होगा। और अभी भी कुछ डाउट होगा तो मुझे नीचे कमेंट कर सकते हो, अगर मुझे वक्त मिला मैं चेक कर ही लेता हूँ तो उसका आंसर कर लूंगा। और अभी कुछ मजीद कोई क्वेश्चन होगा तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम करके क्वेश्चन पूछ सकते हो और मैं रिप्लाई कर ही देता हूँ, क्योंकि हर दिन कुछ ना कुछ तो इंस्टाग्राम ओपन कर ही लेता हूँ। कोई भी डीएम होता है तो मैं उसे चेक कर लेता हूँ, उसका आंसर दे ही देता हूँ। तो कोई भी all the best for your examination. मिलते हैं फिर किसी अच्छी सी वीडियो में। टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज।